नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं India वर्सेस New Zealand के पांचवें वनडे मुकाबले की। इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा टीम India की Playing 11 क्या हो सकती है पांचवें वनडे के लिए। लेकिन सबसे पहले आप सभी को एक बार बता दूं, टीम India जो है पांचवें वनडे मुकाबले में कुछ नए अभ्यास के तौर पर नए खिलाड़ियों को मौका दे सकती है। जो खिलाड़ी बेंच पर बैठे हैं उनको मौका दे सकती है। तो आप सभी चाहते हो कि टीम India पांचवा मैच जीते तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। क्रिकेट के फैन हो तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चौथे वनडे में जो है टीम India जिस तरीके से हारी है, चाहेगी कि पांचवें वनडे को जीता जाए, क्योंकि ऑलरेडी जो है टीम सीरीज़ को जीत चुकी है। तो रोहित शर्मा चाहेंगे कि एक दो खिलाड़ी जो कि बेंच पर बैठे हैं, जिनको अभी भी इस सीरीज़ में मौका मिलना बाकी है, उनको मौका दिया जाए। और बात कर ले धोनी की, तो धोनी के खेलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है, क्योंकि ऑलरेडी धोनी चौथा और तीसरा मैच मिस कर चुके हैं। तो अब बात कर लेते हैं टीम India की Playing 11 की। नंबर एक पर खेलेंगे रोहित शर्मा, नंबर दो पे शिखर धवन, नंबर तीन पे शुभमन गिल, नंबर चार पे अंबाती रायडू, नंबर पाँच पे दिनेश कार्तिक या फिर महेंद्र सिंह धोनी, नंबर छः पे केदार जाधव, नंबर सात पे हार्दिक पांड्या, नंबर आठ पे भुवनेश्वर कुमार, नंबर नौ पे चहल, नंबर दस पे कुलदीप यादव और नंबर ग्यारह पे जो है खलील अहमद, मोहम्मद सिराज या फिर रविंद्र जडेजा। ये तीन खिलाड़ियों में से कोई एक खिलाड़ी खेल सकता है। जी हाँ दोस्तों, अभी भी जो है रविंद्र जडेजा को मौका मिलना बाकी है, तो ऐसे में जो है टीम चाह सकती है कि खलील अहमद के बदले में रविंद्र जडेजा को मौका दिया जाए। वहीं बात कर ले मोहम्मद सिराज की, तो मोहम्मद सिराज को भी मौका मिल सकता है खलील अहमद के बदले में। तो ये जो है एक दो चेंजेस टीम कर सकती है। धोनी की वापसी हो सकती है दिनेश कार्तिक के बदले में, और वहीं जो है खलील अहमद के बदले में जडेजा या फिर मोहम्मद सिराज किसी एक को मौका मिल सकता है। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी वीडियो टीम India के Playing 11 को लेके। आशा करता हूँ कि आप सभी को वीडियो ज़रूर से पसंद आए रहेगी। पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर दीजिए। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और क्रिकेट खेलते रहिए।